हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि अगर दस्तावेज property लिखा हुआ है, यानी कि अगर आप कोई property खरीदने वाले हैं, कोई घर बना खरीदने वाले हैं, कोई makan, कोई flat या कोई plot खरीदने वाले हैं, तो उसके पहले हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, कौन-कौन से हमारे पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए, मैं इस वीडियो के अंतर्गत बताऊंगा। और अच्छी तरह से जब तक आप सारे डॉक्यूमेंट्स चेक ना कर ले, जांच ना लें, तब तक कोई भी आप property ना खरीदें। अगर आप बिना जांच किए कोई property खरीदते हैं तो आपके लिए भारी मुसीबत हो सकती है और आपका पैसा भी डूब सकता है, साथ ही साथ आपको कोर्ट कचहरी का चक्कर भी लगाना पड़ सकता है। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा किन किन कागजातों को हमें देखना चाहिए, समझना चाहिए, जांच परख कर ही कोई ज़मीन property खरीदे तो ज़्यादा अच्छा है। आज की डेट में आप देख रहे होंगे ज़्यादा धोखाधड़ी हो रही है। एक ही ज़मीन को दो लोग, तीन लोगों को बेचा जा रहा है, बाद में वह मामला कोर्ट में जाता है जो काफ़ी लंबी प्रक्रिया से गुजरता है। तो चलिए हम समय को ना गंवाते हुए ये वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले मेरा निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों बात करेंगे हम सबसे पहले, अगर आप किसी property को ख़रीद रहे हैं ना, उसकी जांच अच्छे से कर लें। अगर आप जांच नहीं करेंगे तो आपको अर्जी फर्जी तरीके से ज़मीन मिल जाएगी, आपका पैसा भी जाएगा, समय भी जाएगा और साथ ही साथ आप कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाते हुए थक जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। इसलिए किसी भी ज़मीन को खरीदने के लिए आइए मैं बताता हूँ कौन कौन से कागजात की ज़रूरत पड़ सकती है। दोस्तों अगर बात करें कागजात की तो आपको सबसे पहले पता करना होगा मालिकाना हक के बारे में। मालिकाना हक यानी ये जो property हम खरीद रहे हैं, मान लीजिए कोई flat, कोई property हम खरीद रहे हैं, तो यह property इस जो यह जो विक्रेता है इसके पास कहाँ से आई, इसके पूर्वजों की ज़मीन है या इसने कहीं और से ख़रीदा है, जिससे ख़रीदा है वहाँ भी चेक कर लें क्या क्या लीगली तौर पे यह इसका मालिक है कि यह समय ज़मीन आपको बेच रहा है इस property को। तो पूरा पूरा आपको मालिकाना हक के बारे में जानना पड़ेगा कि ये भी चेक करें कि क्या जो ज़मीन हम खरीद रहे हैं कहीं विवादित तो नहीं, किसी मुकदमे में वांछित तो नहीं है। दोस्तों अगले बात करें, अगर आप कोई अपार्टमेंट खरीद रहे हैं कोई अपार्टमेंट खरीद रहे हैं तो क्या वह रेरा में रजिस्टर्ड है? तो रेरा में रजिस्टर्ड करवा कर ही उस property, उस अपार्टमेंट को ख़रीदें, क्योंकि आपके लिए यह अपार्टमेंट काफ़ी नुकसान कर सकता है अगर आप रेरा में नहीं चेक करते हैं तो। अगर कोई ज़मीन बेची गई है तो सबसे पहले चेक करें कि वह कितने दिनों पहले बेची गई है, क्या सच्चे और अच्छे तरीके से ट्रांसफ़र हुई है या अनलीगल तरीके से कहीं से कोई मामला बना है। अगली बात करेंगे, हम चेक करेंगे बैंक में, क्या बैंक से संबंधित कोई लोन इस property पर ली गई है, कोई लोन, कोई ऋण, कोई बकाया, कोई बंधक, किसी भी प्रकार का कोई बंधक बकाया है तो उसको आप ज़रूर चेक कर लें बैंक के माध्यम से, या जिसकी property है उससे भी मांग सकते हैं आप। अगले दोस्तों बात करेंगे हम टैक्स के बारे में। क्या इस property पर जिसको हम property खरीद रहे हैं, क्या इस पे कोई टैक्स तो नहीं, कहीं से कोई agreement तो नहीं है, कोई व्यक्ति करवाया है, किसी भी तरह का अगर इस property पर टैक्स है तो उसको भी चेक करना ना भूलें। दोस्तों पोजीशन लेटर को भी चेक करें, पोजीशन लेटर आप ज़रूर ले लें। पोजीशन लेटर क्या होता है, इसको बोलते हैं kabja प्रमाण पत्र। kabja प्रमाण पत्र यानी आप जो सामान खरीद रहे हैं इसका kabja प्रमाण पत्र उस व्यक्ति के पास है, वह आपको kabja दिलवा सकता है लेने के बाद। कहीं ऐसा ना हो कि आप property भी ले रहे हो, आपकी property फंस जाए। आप एनओसी लेटर ज़रूर ले लें। नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है, इसके माध्यम से आप इसे साबित कर पाएंगे कि इस property पर ना तो कोई विवाद है, ना किसी प्रकार का कोई ऋण है, न बकाया है। आप आसानी से इस ज़मीन को खरीद सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई समस्या नहीं होने वाला है। तो आज दस्तावेजों में सबसे पहले अगर हम कोई ज़मीन खरीद रहे हैं तो इसको चेक कर लें, तभी कोई ज़मीन खरीदे। मालिकाना हक के बारे में आपको जानना होगा कि यह property कहाँ से आई, किस तरीके से आई है। रेरा में आप रजिस्टर्ड करवा लें। बेची गई संपत्ति को चेक करें कि क्या उसको बेचने का अधिकार है। बैंक में जाकर पता कर सकते हैं कि क्या इसके ऊपर कोई लोन, ऋण, बकाया वगैरह बंधक कुछ है। टैक्स भी उसका देख लें। अगर मान लीजिए टैक्स की बात कर रहा हूँ, यदि आप कोई plot flat ले रहे हो, मान लीजिए कोई मकान बना बनाया ले रहे हो, तो इस मकान का लोन पहले चेक करें, लोन पूरी तरह भर गया हो, लोन पर हो तब। दूसरी बात, बिजली बिल, बिजली बिल का कोई फंडा तो नहीं है। तीसरी बात, House Rent के बाद चेक कर लें कि क्या हुआ है, और पानी वाला पानी बिल भी चेक करें कि पानी बिल की कोई समस्या तो नहीं है। तो इन सारी दिक्कतों को आप आसानी से चेक कर लें और मेंटेनेंस चेक कर लें कि क्या इसका मेंटेनेंस सही है कि नहीं है। तो तमाम तरह की इन बातों को, छोटी-छोटी बातों पर अगर गौर करेंगे तो आप किसी भी बड़ी मुसीबत से बच सकते हैं। मैं आपको एक कहानी सुना देता हूँ, इसे पर इसका पर्पज़ आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो आप कहानी सुनिए। इस कहानी में दोस्तों यह एक ज़मीन रहती है, ध्यान से देखिएगा, यह बहुत ही काम की चीज़ है। यह एक ज़मीन है ए बी सी डी, यह पंद्रह बिस्वा ज़मीन है। कितनी? पंद्रह बिस्वा ज़मीन है। तो जो इसका मालिक होता है, मान लीजिए यह इसका मालिक है, इसने इस व्यक्ति को, इस मोटे व्यक्ति को तेरह बिस्सा बेच दिया है। इसी ज़मीन में से तेरह बिस्सा मान लीजिए इतनी हुई ज़मीन, इतनी बेच देता है, इसमें बची है मात्र दो बिस्सा, तेरह बिस्सा तो बिक गई। अब यही व्यक्ति जो बेचा है, ये बेचने वाला है, यह व्यक्ति इस तीसरे व्यक्ति को सात बिस्सा बेचता है, सात बिस्सा ज़मीन बेचता है, यानी बची है दो बिस्सा लेकिन बेच रहा है सात बिस्सा। इसमें दस दिन बाद जब इसको बेचा तेरह बिस्सा, उसी के दसवें दिन इसको बेच दिया। यह आदमी सिर्फ इतना चेक किया कि खतौनी में इसका नाम है, तो खतौनी में चेक किया नाम अभी दर्ज है, खारिज दाखिल हुआ नहीं है। तो क्या हुआ, ये ज़मीन खरीद लिया। बाद में मामला जब खारिज दाखिल का पहुंचा तो इसका भी लटक गया, इसका भी लटक गया, दोनों का खारिज दाखिल रुक गया। इस property पर यह तो तेरह बिस्सा लेकर कब्जे पर है, लेकिन यह दो बिस्सा kabja इसका नहीं हो रहा है। आज भी कोर्ट में मुकदमा विचाराधीन है। तो बात समझ में आई इसका क्या उद्देश्य है इन सारी चीज़ों को चेक करने का। तो किसी भी property खरीदने से पहले ये ज़रूरी नहीं कि हम खतौनी चेक कर लेंगे तो हमारा काम आसान हो गया, हम ज़मीन ले सकते नहीं। उसके पहले देखिए वो कहाँ कहाँ बिकी है, पहले ये तो चेक कर लीजिए। तो बात समझ में आसान सी भाषा में समझिए, किसी भी ज़मीन को खरीदने से पहले पहले आप उसके बैकग्राउंड को चेक कर लें। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए बने रहे। जय हिंद।